What's up guys, my name is Parul and you're watching Parul TV. तो हाँ जी दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं about those universities that are offering one year masters program in Canada, ताकि आपको मिल जाए तीन साल का Work Permit और ढेर सारे आपके पैसे भी बच जाएं। देखो, आपने रिसेंटली खबर तो देखी होगी कि कैनेडियन गवर्नमेंट के अभी रिसेंट अनाउंसमेंट के मुताबिक if students are coming to Canada and are getting enrolled in one year masters program, they are still eligible for three years of P G W P, post graduation work permit. इसका मतलब बहुत ही सिंपल है, एक साल पढ़ाई करो, जल्दी से जॉब लो, दो साल लगाओ जॉब के अंदर, पी आर शेयर अप्लाई करो और कर लो जी अपनी लाइफ सेट। तो आज की वीडियो में जी मैं आपके साथ वो सारी यूनिवर्सिटीज़ शेयर करने जा रहा हूँ जिनमें popular one year masters program offer किए जाते हैं, ताकि जाकर आप उनकी वेबसाइट चेक करो और जल्दी से कर दो जी अप्लाई। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं जी विद ParulTV Immigration, आप वो भी कर सकते हैं। आपकी फ्री असेसमेंट की जाएगी प्रोफाइल की, लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ, जाकर चेकआउट कर लो and my team is going to reach out to you from India office. तो चलो जी, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं जी आज की ये video and let's talk about universities that offer one year masters program in Canada. दोस्तों, अब कनाडा के अंदर मास्टर्स होती हैं दो तरीके की, एक होती है कोर्स बेस्ड और दूसरी होती है thesis based, research based. Course वाले में आपको कुछ कोर्सेज असाइन होते हैं, आपको वो करने होते हैं in the given amount of time, और जो थीसिस वाली होती है उसमें आपको प्रॉपर रिसर्च करनी पड़ती है, प्रोफेसर के साथ लग के थीसिस करनी पड़ती है, उसमें तो आपके आराम से दो साल लग जाते हैं। तो मोस्टली जो साल के प्रोग्राम होते हैं वो कोर्स बेस्ड ही होते हैं। इसके बारे में ज़्यादा बात करते हैं आगे जाके, बट उससे पहले जी मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताता हूँ कि कनाडा के अंदर अपना पैसा कैसे मैनेज करना है। देखो, सबसे पहले तो जी आप नियो फाइनेंशियल का हाई इंटरेस्ट सेविंग्स अकाउंट जरूर खोल लेना, उनका लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ, उसमें आपको मिलता है जी up to five percent rate of interest. दूसरी चीज़ जी नियो का मनी अकाउंट, जो कि एवरीडे आपका स्पेंडिंग कार्ड है और ये मास्टर कार्ड है, बहुत ही मज़ेदार कार्ड है। इसमें आपको मिलता है जी अप टू पंद्रह परसेंट cashback. ये भी आपको कनाडा में अनहर्ड है, कोई नहीं देता। मैंने पिछले साल ये कार्ड यूज़ किया है, मेरा तो cashback ही बहुत ही अमेजिंग आया है। इनकी पार्टनरशिप है जी थाउजेंड्स ऑफ स्टोर्स के साथ, जहाँ पर कई बार आपको वैसे वो मिशन दे देते हैं कि भाई अगर आप यहाँ पे सौ डॉलर अप टू स्पेंड कर लोगे तो आपको इतना पैसा आएगा, और हर स्टोर पे अलग अलग cashback आता रहता है। तो ओवरऑल आपकी काफ़ी साइड इनकम बन सकती है सिर्फ पैसे स्पेंड करने से ही। इसको अप्लाई करने का कोई खर्चा नहीं है, इसकी कोई एनुअल फीस नहीं है, जैसे बाकी कार्डों की सौ दो सौ एनुअल फीस होती है जो सेम फीचर्स प्रोवाइड करते हैं, इसकी कोई फीस नहीं है, गारंटीड अप्रूवल है। और सबसे बड़ी चीज़, आप कनाडा अगर आए ही हो, आप इंडिया के पासपोर्ट से अप्लाई कर सकते हो। बाकी बैंक बोलेंगे कि भाई लेके आओ यहाँ की आईडी, तो इंडिया की आईडी से ही आप अप्रूव हो सकते हो। नीचे मैं लिंक दे रहा हूँ जी, ParulTV के सब्सक्राइबर्स के लिए स्पेशल ऑफर है, पच्चीस डॉलर आपको मिलेंगे जी राइट वे जैसे ही आप साइन अप करते हैं। और इसमें कोई हिडन चार्जेस नहीं है, कुछ हिडन एजेंडा नहीं है। साइन अप करो, पच्चीस आपके अकाउंट के अंदर आ जाएंगे। उसके बाद आप जितने दोस्तों को रेफर करेंगे सबके पच्चीस पच्चीस आपको मिलने ही मिलने हैं। यानी अगर आप दस लोगों को रेफर कर रहे हो तो आपका ढाई सौ डॉलर तो यहीं पे बन गया, प्लस पच्चीस ज्वाइनिंग, ये तीन सौ डॉलर आपके खड़े हैं। जब मर्जी साइन अप कर लो, नीचे लिंक है, जाकर इनके सारे फीचर्स चेकआउट करो, तसल्ली करो और अप्लाई कर लो।
बहुत ही अमेजिंग कार्ड है, मेरे तो बहुत फायदे हुए हैं, मैं चाहता हूँ आप सबके भी हों। Link is in the description, go check out Neo Financials money card. अब चलते हैं जी वीडियो के टॉपिक पे। तो दोस्तों जैसे कि हम बात कर रहे थे मास्टर्स प्रोग्राम की, कोर्स वाले में आपको करने पड़ेंगे जी कुछ कोर्सेज। हर यूनिवर्सिटी का अलग क्राइटेरिया है। कोर्सेज को दिए जाते हैं जी कुछ क्रेडिट्स। फॉर एग्जांपल अगर आप एक कोर्स कर रहे हैं उसके आपको तीन क्रेडिट्स मिलेंगे। तो डिपेंडिंग अपॉन द यूनिवर्सिटी आप कितने क्रेडिट करने वाले हैं वो कोर्स कोर्स पर डिपेंड करता है। तो मान के चलते अगर आप एक साल के मास्टर्स प्रोग्राम में आ रहे हैं, आपको बीस या पच्चीस क्रेडिट करने हैं, जैसे पूरे करेंगे आपकी डिग्री हो जाएगी। थीसिस वाले में ऐसा नहीं है, उसमें दो साल आपके लगने ही लगने हैं, क्योंकि उसमें आप सुपरवाइज़र के साथ बैठ के पूरी रिसर्च करते हो, केस स्टडीज़ करते हो, सर्वे करते हो, इस चीज़ में टाइम लग जाता है। तो अगर तो आप जल्दी करना चाहते हैं अपनी पढ़ाई ख़त्म, एक साल या एक डेढ़ साल के अंदर ख़त्म करना चाहते हैं, तो कोशिश करो कोर्स वाले में आने की। हाँ, अगर आपको बैठ के कोई टाइम की चिंता नहीं है फिर आप थीसिस वाले में आ जाना। तो चलिए जब बात करते हैं यूनिवर्सिटीज़ के बारे में जो कि ये वन ईयर प्रोग्राम्स ऑफर करती हैं। आपकी बैकग्राउंड के हिसाब से ग्रेजुएट सेक्शन में जाओ, जाकर देखो वो प्रोग्राम कौन सा है, कब अप्लाई कर सकते हो, कौन सा इंटेक है, आपकी अलाइनमेंट हो रही है कि नहीं रिक्वायरमेंट के हिसाब से, कर दो जी अप्लाई। सबसे पहले बात करते हैं जी रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज़ की, उनकी डिटेल में आपको थोड़ी बहुत बातें बता देता हूँ, बाकियों के नाम और लिंक्स मैं सारे नीचे दे दूंगा, जाकर आप सीधा चेकआउट कर लेना उनके सेक्शन और आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आती है जी यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो। अब जो यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो है जी, ये है कनाडा की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी। इसमें जो कोर्सेज ऑफर करते हैं जी वो है engineering, management, education, law, public health and more. इनके सारे प्रोग्राम्स हैं, जाकर देख लो जी। नेक्स्ट जो आ जाती है जी हमारी लिस्ट पे वो है यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया। अब ये यूनिवर्सिटी है जी बीसी में, कनाडा की। ये भी बहुत सुंदर और one of the beautiful campuses में से एक है जी पूरे कनाडा में। अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें, इनके जो वन ईयर प्रोग्राम है जी वो है जी एरियाज़ में business, journalism, public policy, data science and more. जाकर कर लो चेकआउट, ये इनके प्राइमरी है, ठीक है जी। तीसरी जो यूनिवर्सिटी आ जाती है वो है जी मैगिल यूनिवर्सिटी मॉन्ट्रियल। अब ये दूसरे तीसरे नंबर पे रहती है यूओटी और यूबीसी के साथ ही। इनके जो वन ईयर मास्टर्स प्रोग्राम के मेजर्स हैं जी जो काफ़ी पॉपुलर हैं वो है म्यूज़िक, उसके बाद है जी dentistry, nursing, social work and more. So department of जो आर्ट्स है जी वो इनका थोड़ा ज़्यादा पॉपुलर है एक साल के प्रोग्राम्स के लिए। बाकी जाके इनकी वेबसाइट आप चेकआउट कर लो। चौथी जो यूनिवर्सिटी आती है जी वो है यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा और इनके जो पॉपुलर कोर्सेज है वो है जी engineering, public health, business, education. देखो अल्बर्टा वैसे भी सुंदर बहुत है, मेरे को बस वहाँ पे एक चीज़ है जो ज़्यादा अच्छी नहीं लगती वो ये कि वहाँ पर बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट ज़्यादा नहीं है। Petroleum companies and mining companies काफ़ी हैं, लेकिन आईटी और बाकी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो थोड़ी सी कम है। लेकिन ओवरऑल अगर कोर्स करना है तो उसके लिए बेस्ट यूनिवर्सिटी आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं। अगली यूनिवर्सिटी आ जाती है जी मैकमास्टर यूनिवर्सिटी ऑन्टेरियो। ये भी one of the popular universities है, इनका कैंपस भी काफ़ी बड़ा है। इनके जो पॉपुलर कोर्सेज है जी वो है engineering, health sciences, business, humanities and more. जाकर कर लो जी चेकआउट इनकी वेबसाइट भी। बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जी ऐसे बहुत सारी हैं जिनमें बहुत सारे यही वाले डिपार्टमेंट से आएंगे, तो मैं एक काम करता हूँ फटाफट आपको सारे नाम बता देता हूँ और आप जाकर इनकी जो वेबसाइट है वो चेकआउट कर लेना। लोकेशन मैं आपको नीचे दे रहा हूँ, बस आपको जाकर उनकी वेबसाइट देखनी है, ठीक है जी।
आ जाती है जी नेक्स्ट यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू, यहाँ पे भी एक साल का प्रोग्राम है। ट्रिनिटी वेस्टर्न यूनिवर्सिटी, ये मैं नाम नहीं सुना हुआ बट चलो अच्छी होगी। क्वींस यूनिवर्सिटी, इसका सुना हुआ, किंगस्टन के अंदर है, मॉन्ट्रियल से ढाई घंटे, बहुत ही अमेजिंग लोकेशन पे है। उस तरफ जाओगे तो टोरंटो, इस तरफ जाओगे तो मॉन्ट्रियल, सीधा जाओगे तो ऑटोवा, बड़ी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है जी क्वींस की। उसके बाद आ जाती है जी Simon Fraser University, that's also very popular, University of Calgary, then आ जाती है जी यूनिवर्सिटी ऑफ ऑटोवा, देन आ जाती है University of Montreal, then Crandall University, ये आगे हम उधर नोवा स्कोशिया वाली साइड जाना शुरू हो गए हैं अब। फिर आ गया Memorial University of Newfoundland, then we have Dalhousie University, then we have Nipissing University, ये नाम मैंने बहुत कम सुने हुए वैसे, University of Winnipeg, University of Saskatchewan, Ontario Tech University. अब इन यूनिवर्सिटीज़ के वेबसाइट पे जाके आपको पर्सनली स्कैन करना पड़ेगा। देखो अगर आप किसी एजेंट के पास जाएंगे ना तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो कॉमन एजेंट्स में होती है वो ये होती है कि वो आपको ना खासकर ऐसी जगह पर ही पुश करने की कोशिश करते हैं जहाँ पर उनके टाइप वगैरह हो। तो उससे क्या होता है कि कहीं आपको अगर मान लो अच्छी प्रोग्राम या अच्छा कोर्स मिल भी रहा हो, आप वो इग्नोर कर देते हो और बंदे की बात सुन लेते हो। मेरी आपको सजेशन ये होगी कि जाकर इनकी वेबसाइट पे पहले अपनी मर्जी के पाँच छः कोर्स निकालो, अलग अलग वेबसाइट्स पे जाके फिर एजेंट को बोलो कि इनमें से बताओ आप हमारे को कहाँ भेजोगे। एक बात ये भी याद रखना कि इन यूनिवर्सिटीज़ की ज्योग्राफिकल लोकेशन जो है वो बहुत ही अलग है, तो आपको बड़ा ध्यान से सोचना पड़ेगा कि आप कहाँ जा रहे हो, आपके जो फ्यूचर के करियर गोल्स हैं वो क्या हैं। कल को अगर आप पढ़ते हो पीआर लेने के लिए, जॉब लेने के लिए, आपको अपने बोरिए बिस्तरे बांध के कहीं और तो नहीं जाना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें आपको कंसिडर करनी है। इन सारी चीज़ों में हेल्प करने के लिए जी आपके लिए मेरी एक वीडियो सीरीज़ है जिसका नाम मैंने रखा था the pros and cons of provinces. So basically if you write the pros and cons of Alberta, the pros and cons of Ontario, तो आपको वो सारे प्रोविंसेस का मेरा डीप डाइव एनालिसिस मिल जाएगा। उनके लिंक मैं ऊपर दे रहा हूँ, वो भी आप जाकर चेकआउट कर लो पूरी सीरीज़। मेरे चैनल के ऊपर आपको हर रीजन, हर सिटी के ऊपर कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा कि सारा एनालिसिस करने के बाद फिर अपना डिसीजन बनाना कि भाई कनाडा आना है कि नहीं। तो यही थी जी आज की वीडियो। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं नीचे कमेंट। इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लो मुझे, इंस्टाग्राम आईडी है at the rate connect Parul. मेरे साथ अगर वीडियो कॉल बुक करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं by going on my website. अगर आप चाहते हैं कि आपको ये चक्करों के अंदर नहीं पड़ना है एनालिसिस वाले और सीधा अप्लाई करनी है आपको अपनी डिग्री के लिए या पढ़ाई के लिए या डिप्लोमा के लिए, किसी तरीके आपको कनाडा आना है, पीआर लेके आना है या इवन किसी और कंट्री में भी जाना है, ParulTV Immigration Services have now a physical location in Punjab, Jalandhar. Plus हमारी टीम ऑनलाइन सपोर्ट के लिए हमेशा रेडी है, आपकी फ्री असेसमेंट करके देगी। करना कुछ नहीं है, नीचे जाके लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप अपनी डिटेल्स डालो। हमारी टीम आपको 24 टू 48 आवर्स में रीच आउट करके आपकी सारी बातें बातें जो है क्वेश्चन क्वेश्चन है वो ले लेगी। मेरे साथ बात करनी है तो you have to book a video call, उसका लिंक भी मैं नीचे दे रहा हूँ। यही थी जी आज की वीडियो। चैनल को कर दो जी सब्सक्राइब फॉर अमेजिंग कंटेंट आगे के लिए। नियो फाइनेंशियल को ज़रूर चेकआउट कर लो, वो हमारे थे जी इस वीडियो के स्पॉन्सर। नीचे दिया हुआ जी उनका भी लिंक। क्वेश्चन है तो करो जी नीचे कमेंट। मिलते हैं जी next week with another vlog. Till then keep watching Parul TV.